सुबह के भागदौड़ में आपको समझ ना आए कि क्या बनाया जाए नाश्ते में तो आप इस नाश्ते को ट्राई कर सकते हैं। ये नाश्ता इतना ज़्यादा सॉफ्ट बनता है कि सभी को बहुत पसंद आता है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन दे सकते हैं। छोटी मोटी भूख में आप इसे फटाफट से बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। वीडियो पसंद आएगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। इस नाश्ते को बनाने के लिए एक मिक्सिंग बाउल में मैं यहाँ ले रही हूँ आधा कप सूजी। अगर आपके पास सूजी नहीं है तो चावल के आटे से भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप गेहूँ का आटा, जिससे हम घर में रोटी बनाते हैं। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप दही। तो मैं यहाँ फ्रेश दही का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आप खट्टे दही का इस्तेमाल कर रहे हैं तो बस दो ही चम्मच आप इसमें दही ऐड करें। इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी और पानी ऐड करने के बाद इन्हें अच्छे तरीके से हम मिक्स कर देंगे। आधा कप पानी ऐड करने के बाद इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद यह बहुत ज़्यादा गाढ़ा लग रहा था तो मैं इसमें आधा कप पानी और ऐड की हूँ और इसे अच्छे तरीके से मैं मिक्स कर लूँगी। इसमें किसी भी प्रकार का लम्स गुठली नहीं होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखें। अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इन्हें ढक करके छोड़ देंगे दस मिनट के लिए ताकि सूजी अच्छे तरीके से फूल जाए। तब तक चलिए हम छोटी सी तैयारी कर लेते हैं। इस नाश्ते में हमें जो भी सब्ज़ी डालना है उसे हम काट करके तैयार करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ ले रही हूँ दो कच्चा आलू, जिनके छिलके को आप हटा लें और महीन वाले ग्रेटर से सबसे पहले इन्हें हम कद्दूकस करेंगे। तो इसे आप पानी में ही कद्दूकस करें ताकि आलू के लच्छे काले ना पड़े। और देखिए मैं यहाँ दोनों आलू को अच्छे तरीके से कद्दूकस कर ली हूँ। अब इसे नलके के पास ले जा करके कम से कम दो से तीन पानी धो करके इन्हें हम साफ़ कर लेंगे। आलू को धोने के बाद इसे किसी भी छन्नी में निकालें ताकि आलू का पानी निकल जाए। आपको जो भी सब्ज़ी यहाँ पे डालना है उसे सबसे पहले आप बारीक बारीक काट करके तैयार कर लें। चलिए अब पाँच मिनट हो चुका है, बैटर को हम चेक कर लेते हैं। आप देख पा रहे होंगे बैटर पहले से बहुत ज़्यादा गाढ़ा हो चुका है। जब बैटर गाढ़ा हो जाए तो आप समझ जाइए कि सूजी अच्छे तरीके से फूल चुका है। अब चलिए इसमें हम सारी सब्जियों को ऐड कर देते हैं जो हम काट करके तैयार किए हुए हैं। जैसे कि आलू के लच्छे को डाल देंगे। अगर आलू के लच्छे में बहुत ज़्यादा पानी है तो सबसे पहले आलू के लच्छे को हाथों से निचोड़ते हुए इसके पानी को आप निकाल दें, तभी आप इसमें ऐड करें, नहीं तो बैटर जो है ना थोड़ा सा गीला हो जाएगा। इसी के साथ ऐड कर देंगे बारीक कट किया हुआ बीन्स, एक प्याज ऐड कर देंगे बारीक कट किया हुआ, थोड़े से शिमला मिर्च ऐड कर देंगे। इसी के साथ गाजर ऐड कर रही हूँ जिसे मैं कद्दूकस करके इस्तेमाल कर रही हूँ। मैं यहाँ अपनी पसंद की सारी सब्ज़ियाँ इस्तेमाल कर रही हूँ। आप अपने लिए नाश्ता बना रहे हैं या फिर बच्चों के लिए तो उनके पसंद की आप यहाँ पे सब्ज़ियाँ ऐड करें, लेकिन सब्जियों का बारीक बारीक काट करके इस्तेमाल करें ताकि सब्ज़ी फटाफट से पक जाए। सभी चीज़ों को ऐड करने के बाद इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा कढ़ी पत्ता, जिससे कि इस नाश्ते का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसी के साथ ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच जीरा, यानी कि भुना हुआ जीरे का पाउडर, नमक ऐड कर देंगे स्वाद के अनुसार।
और इसे अच्छे तरीके
तरीके से हम मिक्स कर लेंगे। बैटर हमारा बन करके तैयार हो चुका है। देखिए इतना ही गाढ़ा बैटर को बना करके तैयार कीजिएगा। अब चलिए नाश्ते को फुला फुला और टेस्टी बनाने के लिए इसी के साथ हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई टीस्पून बेकिंग सोडा। अगर आपके पास बेकिंग सोडा नहीं है तो आप यहाँ इनो का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप यहाँ बेकिंग सोडा इस्तेमाल कर रहे हैं, अगर आप इसमें दही नहीं डाले हुए हैं तो आप इसमें नींबू का रस ज़रूर से इस्तेमाल करें। बेकिंग सोडा या इनो इस्तेमाल करने के बाद बैटर जो है हमारा थोड़ा सा ढीला हो जाता है क्योंकि ये थोड़ा सा फर्मेंट हो जाता है। और देखिए बैटर हमारा बन करके तैयार हो चुका है। और देखिए मैं इसमें लहसुन की कलियाँ डालना भूल गई थी तो मैं इसमें इस तरीके से लहसुन की कद को कद्दूकस करके इस्तेमाल करूँगी। अगर आपके पास लहसुन का पेस्ट है तो एक चौथाई टीस्पून आप ज़रूर से डालें, क्योंकि इस नाश्ते में लहसुन का फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है।
इन्हें मिक्स कर देंगे। चलिए अब नास्ता बना लेते हैं। इस नाश्ते को बनाने के लिए आप कढ़ाई या पैन का इस्तेमाल करें और इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच तेल। तेल को चारों तरफ़ अच्छे तरीके से फैला देंगे। जैसे ही कढ़ाई हल्का गर्म हो जाएगा, एक कड़छी बैटर डाल देंगे और आपको जितना पतला या मोटा नाश्ता बनाना है उसके हिसाब से आप इसमें बैटर को डाल करके इस तरीके से फैला दें। और इसे मैं यहाँ पतला बना रही हूँ। अगर आप भी इस नाश्ते को पतला बनाएँगे तो बहुत ही फटाफट से बन जाता है। बटर को फैलाने के बाद स्पैचुला की मदद से इस तरीके से इसके किनारों को हम अच्छे तरीके से सेट कर देंगे, यानी कि नाश्ते को राउंड शेप में बना करके तैयार करेंगे। अब इसके ऊपर ऐड कर देंगे थोड़ा सा सफ़ेद वाला तिल, जिससे नाश्ता देखने में भी बहुत सुंदर दिखता है और खाने में भी क्रंची लगता है। थोड़ा सा चिल्ली फ्लेक्स ऐड कर देंगे और ढक करके इन्हें पकाएँगे कम से कम पाँच से सात मिनट के लिए, ताकि नाश्ता अच्छे तरीके से पक जाए, क्योंकि इस नाश्ते को हम एक ही साइड पकाते हैं ना तो थोड़ा सा समय ज़्यादा लगता है। क्योंकि इस नाश्ते में हम सारी कच्ची सब्जियाँ का इस्तेमाल किए हुए हैं तो सब्ज़ी को पकने में थोड़ा सा समय लगता है तो इसलिए गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखते हुए इस नाश्ते को पकाएँ। और देखिए, इन्हें बस पलट देंगे दूसरी साइड और बस इन्हें कुछ सेकंड के लिए दूसरी साइड से ही हम पकाएँगे, यानी कि इसका कलर हम बिल्कुल भी चेंज नहीं करेंगे। और देखिए, इसी तरीके से मैं यहाँ सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लूँगी और इसी तरीके से सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लें। और देखिए, आधा कप सूजी से और आधा कप gehun ke aate से कम से कम आप यहाँ आठ से नौ नाश्ते को बना करके तैयार कर सकते हैं। अगर आप इस नाश्ते को बहुत बड़े साइज़ में बना रहे हैं तो आप अपने हिसाब से नाश्ते को बना करके तैयार करें। और इस नाश्ते को आप टमाटो केचप के साथ या फिर नारियल की चटनी के साथ किसी भी चीज़ के साथ सर्व करें, खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। देख पा रहे होंगे नाश्ता इस तरीके से फोल्ड करने के बाद भी नहीं टूट रहा है, तो ज़रूर से ट्राई करें। रेसिपी पसंद आई होगी तो वीडियो को छोटा सा लाइक कर दीजिएगा, नहीं पसंद आई होगी तो डिसलाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा।